यूपी में बारिश का अलट इन ख्षेत्रों में खिलेगी धूप मौसम विभाग के अनुसार 22 जन्वरी तक कई ख्षेत्रों में बुंदा बांदी देखने को मिलेगी जबकि कुछ ख्षेत्रों में शीतलहर अलट जारी किया गया है तीन दिन तक पूरे प्रदेश में मौसम शुष्क बना रहेगा ख्षेत्रों में तेज बारिश होने की संभावना भी जताई गई है जबकि पूर्वी उत्तर प्रदेश में गरज चमक के साथ हलकी बारिश की संभावना जताई गई है पाँच दिन उत्तर प्रदेश में शीत लहर का कहर कम रहेगा हाला कि बारिश से मौसम थंडा बना रहेगा कडाके की सर्दी से लोगों को तीन-चार दिनों तक रहत मिलेगी बिहार में इस दिन से थंड से मिलेगी रहत बिहार में थंड का सितम धीरे-धीरे कम हो रहा है कुछ क्षेत्रों में न्यूनतम तापमान में वृद्धी देखी जा रही है जबकि कुछ क्षेत्रों में इसके और गिरने की संभावना जताए गई है पूरी भाग में घना कोहरा चाया रहेगा जबकि कुछ शेत्रों में शीत लहर का पूर्वानुमान जारी किया गया कई क्शेत्रों में हलकी बुंदा बांदी देखने को मिलेगी कोहरे से मुजफरपुर से लिप्टा हुआ है नियून्तम तापमान 4 डिग्री सेल्सियस तक पहुँच गया है भागलपुर में 10 दिन 13 साल का रिकॉर्ड तोर दिया है धूप की वजह से तापमान बढ़ने की संभावना जताई गई है लेकिन कडाके की ठंड की विदाई के लिए भी लोगों को इंतजार करना होगा नियून्तम तापमान 3.5 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है 9 किलोमीटर प्रती घंटे की रफ्तार से हवाय चल रही है